क्रिकेट में कुछ नियमों के बदलाव का सुझाव दिया गया है एमसीसी की तरफ से, और उसमें एक सुझाव यह भी है कि test cricket में भी नो बॉल में free hit होना चाहिए, जैसे कि वनडे और टी में देखने को मिलता है। और क्लॉक का भी एक नियम होगा, यानी कि स्कोर बोर्ड में क्लॉक भी चलती रहेगी जब कप्तान एक गेंदबाज से दूसरे गेंदबाज को चेंज करेगा तो 45 सेकंड का उसके पास टाइम होगा। अगर कोई विकेट गिरता है और फिर आप चेंज करते हैं तो 90 सेकंड का टाइम होगा। तो मनिंदर सर हमारे क्रिकेट एक्सपर्ट हमारे साथ हैं और सबसे पहले उनसे बात करते हैं free hit से। मनिंदर सर, test cricket एक ऐसा फॉर्मेट रहा है जिसपे ज्यादा छेड़छाड़ नहीं की गई और हर बार जब टेक्निकल कमेटी की मीटिंग हुई आईसीसी की, सबने कहा कि व्हाइट कपड़ों में इसको रहने दें, इसको कलर्ड ना करें, क्योंकि जो पुराना जो क्रिकेट है वो बरकरार रहना चाहिए। इसलिए हमने देखा कि डे नाइट मैचेस के लिए भी ज्यादा बोर्ड्स तैयार नहीं हुए। इनफैक्ट भारत तो कभी भी तैयार नहीं हुआ। लेकिन अब सवाल ये आ रहा है कि free hit होना चाहिए, नो बॉल जब फेंकी जाए test cricket में, आप सहमत हैं इससे या आप चाहते हैं जैसा जो चल रहा है फॉर्मेट test cricket उससे छेड़छाड़ ना हो?
नहीं देखिए, बेसिकली मैं भी चाहता हूँ कि किसी तरह का ज़्यादा छेड़छाड़ ना हो। नाइट क्रिकेट से मैं भी इतना प्रभावित नहीं हुआ था, लेकिन देखिए धीरे धीरे जो भी खेल रहा है पॉपुलर होती चली जा रही है। जहाँ तक free hit का सवाल है, इसका सबसे बड़ा कारण मुझे लगता है कि बॉलर्स को डिस्करेज करें कि वो नो बॉल ना करें टेस्ट मैचेस में भी, क्योंकि टेस्ट मैचेस में भी अगर आप नो बॉल करते हैं तो समय भी वेस्ट होता है। और अभी एक रिसर्च की गई थी आईसीसी द्वारा, जहाँ पर कि जो क्रिकेट प्रेमी है, जो टेस्ट मैचेस देखना चाहते हैं, वो कहते हैं कि हम इसलिए नहीं देखते क्योंकि ये बोरिंग हो गया, क्योंकि एक तो कैप्टन्स बहुत टाइम लगाते हैं ओवर्स के बीच में, दूसरा पूरे ओवर ही नहीं हो पाते एक दिन में।
राइट
अगर नब्बे ओवर की बात की जाए वो भी एक दिन में नहीं हो पाते। और जो एक्चुअली क्रिकेट को प्यार करते हैं वो पूरे दिन का खेल देखना चाहते हैं और पूरे नब्बे ओवर्स का खेल देखना चाहते हैं। सो उसकी तरफ कुछ ना कुछ कदम उठाए जा रहे हैं और ये मुझे लगता है कि केवल डिटर करने के लिए कि बॉलर्स नो बॉल्स ना डालें, तो फ्री free hit होगी अगर नो बॉल्स डालें।
राइट जी, लेकिन मनीष सर, इससे एक चीज और भी जा रही है, फिर आप जो डायरेक्शन है ना क्रिकेट का वो बल्लेबाजों की तरफ डाल रहे हैं। आपने टी ट्वेंटी पूरा कर दिया बैट्समैन के फेवर में, वनडेज में आपने चलिए दो नई बॉल लेके आ गए तो थोड़ा सा बैलेंस करने की कोशिश की, फाइव फील्डर्स भी ले आए फोर्टी ओवर के बाद, लेकिन फिर आप test cricket को भी डाइवर्ट कर रहे हैं। test cricket इकलौता ऐसा फॉर्मेट है जिसको कहा जाता है test cricket, क्योंकि इसमें टेस्ट होता है। अब आप नो बॉल पे free hit देंगे, फिर बल्लेबाजों को फेवर कर रहे हैं आप।
नहीं, बेसिकली ये जो मैं बात कर रहा हूँ ये केवल डिस्करेज करने के लिए है कि अगर नो बॉल के ऊपर free hit होती है, एक आपको पनिश होगा, आपके बॉलिंग पर रन्स जाएंगी, आपके एनालिसिस खराब होंगी, ऐसे में बॉलर्स मेहनत करेंगे कि हम नो बॉल test cricket में भी ना करें।
राइट
आप वनडे क्रिकेट को निकाल के देख लीजिए, कितना पहले कितनी नो बॉल हुआ करती थी और अब कितनी नो बॉल होती है।
राइट
अगर आप रेशो निकालेंगे तो बहुत फर्क पड़ चुका है। सो प्रॉबेबली जब देखा कि आईसीसी ने देखा कि जब ऐसा हुआ है वनडे क्रिकेट में तो क्यों ना टेस्ट मैच मैचेस में भी ऐसा किया जाए, क्योंकि नो बॉल नहीं होगी, एक एक्स्ट्रा बॉल नहीं होगी, वो समय बचेगा और वो समय बचाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि नब्बे ओवर्स एक दिन में पूरे किया जा सके। और test cricket को पॉपुलराइज करने का एक ही तरीका है, अगर पूरा खेल होता है।
चलिए मनीष सर, अब क्लॉक की भी बात हो रही है कि स्कोर बोर्ड जो लगा होता है इलेक्ट्रॉनिक स्कोर बोर्ड, उसमें अब क्लॉक भी लगी होगी और वो टाइम बताएगी कि जैसी ओवर खत्म हो गया, चलिए ठीक है रविंद्र जडेजा गेंदबाजी नहीं कर रहे होंगे तो फिर तो कोई दिक्कत नहीं है, उनका तो बहुत जल्दी ओवर खत्म होता है, लेकिन दूसरे गेंदबाजों में जब चेंजिंग होती है फोर्टी सेकंड का टाइम दिया जाएगा एंड then कोई विकेट गिरता है तो नाइंटी सेकंड्स का टाइम दिया जाएगा।
तो आप खुश हैं इस इस फॉर्मेट से कि स्कोरबोर्ड में टाइमिंग आनी चाहिए? और मेरे हिसाब से तो सर डीआरएस में भी टाइमिंग दिखाई नहीं देती, हम खुद मन में कैलकुलेट कर रहे होते हैं कि पंद्रह सेकंड ही हो गए, तो उसकी भी शायद आए।
देखिए, मुझे कभी-कभी बहुत परेशानी होती थी जब एक दिन में पूरे नब्बे ओवर्स नहीं होते थे। मुझे कभी-कभी बहुत परेशानी होती थी जब बहुत टाइम लेते थे कैप्टन ओवर्स के बीच में और टाइम वेस्ट करने की कोशिश करते थे। कई बार बैट्समैन भी बैट्समैन को भी हमने देखा है टाइम वेस्ट करने की कोशिश करते हैं। ये सारे कदम उस तरफ उठाए जा रहे हैं कि ये जो टाइम वेस्टिंग टैक्टिक्स हैं इसको हटाया जाए और पूरे पूरा खेल हो।
राइट
नब्बे ओवर का खेल होगा, रिजल्ट्स भी आपके ज़्यादा आएंगे। हालांकि आज के टाइम में अगर आप देखें चार दिन में, साढ़े तीन दिन में, साढ़े चार दिन में रिजल्ट आ जाता है टेस्ट मैच क्रिकेट में। क्यों? क्योंकि वनडे क्रिकेट इतनी खेली जा रही है, फिर टी ट्वेंटी क्रिकेट आ गई है, यानी कि बैट्समैन ज़्यादा शॉट्स खेल रहे हैं, बॉलर्स के पास ज़्यादा मौका रहता है विकेट्स लेने का। लेकिन इससे एक एडवांटेज ये होगा कि स्पिनर्स जो कई कंट्रीज़ में हमको देखने को नहीं मिलते, स्पिनर्स की भी भूमिका बढ़ जाएगी, क्योंकि स्पिनर्स होंगे, स्पिनर्स लाने ही पड़ेंगे आपको नब्बे ओवर एक दिन में पूरे डालने के लिए, आ, या फिर जो ओवर्स के बीच में आपको टाइम मिल रहा है उसको आ, उसी के भीतर भीतर आपको जो बॉलिंग चेंज करना है उसमें स्पिनर्स की भूमिका बढ़ेगी।
राइट चलिए मनी सर, मैं आखिरी सवाल आपसे पूछता हूं। 2019 में तीन टेस्ट सीरीज हुई, आपको सबसे ज्यादा किस सीरीज ने, किस रिजल्ट ने सबसे ज्यादा सरप्राइज किया? भारत ने ऑस्ट्रेलिया को हराया ऑस्ट्रेलिया में जाकर, या फिर वेस्ट इंडीज ने इंग्लैंड को हरा दिया, या फिर श्रीलंका ने साउथ अफ्रीका को उनके घर में जाकर हरा दिया?
देखिए, श्रीलंका ने हराया जो साउथ अफ्रीका को, उसने मुझे बहुत हैरान किया, क्योंकि श्रीलंका की क्रिकेट जिस नीचे तल पर लगी हुई है वहाँ से साउथ अफ्रीका को साउथ अफ्रीका में उन्हीं की कंडीशंस में हराना मेरे ख्याल से बहुत क्रेडिटेबल था। लेकिन मैं जिससे सबसे ज़्यादा हैरान हुआ, इंडिया इंग्लैंड में टेस्ट सीरीज़ जीती नहीं, क्योंकि इंडिया की टीम मुझे लग रहा था इतनी स्ट्रांग है कि उसको टेस्ट सीरीज़ जीतनी चाहिए थी, लेकिन कुछ गलत फैसले, टीम सिलेक्शंस, पिच को गलत रीड करना, वो भारी पड़ गए इंडिया पे।
जी
और, और ये जो इंडिया अब भी बात कर रहे हैं ना वर्ल्ड कप में विराट कोहली को नंबर चार पर खिलाना, ये जो बचने वाली टेक्निक है, बचने वाली सोच है, आप उससे बच नहीं सकते।
राइट
और इंग्लैंड में कुछ ऐसा ही हुआ, क्योंकि माइकल होल्डिंग ने अपनी एक इंटरव्यू में कहा था कि रवि शास्त्री ने मुझसे एक दो बार पूछा कि इस पिच पे क्या करना चाहिए, बोले मैंने उसको ऑनेस्ट एक सजेशन दिया, क्योंकि मैंने इंग्लैंड में बहुत कमेंट्री की है, बहुत क्रिकेट भी खेली है, लेकिन रवि शास्त्री ने उससे उल्टा फैसला लिया।
राइट
रवि शास्त्री जब कमेंट्री करते थे तो वो क्या, किस तरह से पॉजिटिव मोड में रहते थे, लेकिन जैसे ही ये जिम्मेदारी आई कोच की, जहां पर कि हार का भी सामना करना पड़ सकता है, उसमें उनके फैसले कितने गलत हुए, जिसका कि खामियाजा इंडियन टीम को इंग्लैंड में भुगतना पड़ा। सो मैं उससे भी हैरान हुआ।
हम्म चलिए, बहुत सारे फैसले जो आपको सरप्राइज करते हैं, कई सारे फैसले पर आपको हैरानी हो जाती है कि आखिर ऐसा हुआ क्यों। लेकिन और ज्यादा एनालिसिस अपडेट के लिए आप हमारे YouTube sports channel NN sports को सब्सक्राइब कर सकते हैं।